हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं Equipment का अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसे यूज़ कैसे करते हैं। So let's start the video. Equipment का अर्थ होता है उपकरण, सामग्री, संभार। तो चलिए इसको सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, Queen's equipment filled the trunk of the rental. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है कि उनके उपकरण ने किराए की डिक्की भर दी। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। She dismounted and examined the equipment more closely. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है वो उतरी और उपकरणों की अधिक बारीकी से जांच की। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। The electronic equipment had disappeared as well. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है इलेक्ट्रॉनिक उपकरण भी गायब हो गए थे। तो चलिए आखिरी एग्जाम्पल जान लेते हैं। The equipment is not working again. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है उपकरण फिर से काम नहीं कर रहा है। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.